प्यारे बच्चों, अस्सलाम अलैकुम। आज हम ग्रामर पोर्शन राइटिंग स्किल में से एडिटिंग टास्क पढ़ेंगे। हमने कल द नेकलेस कंप्लीट किया। आज हम editing task editing task editing task आजकल तो आपको हर एक बच्चे को ये पता होगा कि आप मोबाइल पे भी देखते हो कहाँ पे एडिट करना है, यानी कि कहाँ पे गलती है वो ठीक करनी है, कहाँ पे सही है वो वहाँ ही रखना है। तो आपको एक क्वेश्चन आसा, एडिट द फॉलोइंग सेंटेंसेस या edit the following stanza, edit the following passage. तो इस तरह मैं आपको कुछ सेंटेंसेस देती हूँ, मैं पढ़ के सुनाती हूँ, फिर हम ठीक भी करेंगे। ये Yesterday I go to meet my uncle. Yesterday I go to meet my uncle. Yesterday I go to meet my uncle. Yesterday पहले देखना है, yesterday का मतलब है कल। जो बात हुई वो टेंस के लिहाज से पास्ट है, वक्त के लिहाज से वो पास्ट है। देखो बेटा, ये टेंथ क्लास के स्टूडेंट्स के लिए है। Yesterday I go to meet my uncle. मगर अगर हम टेंस के लिहाज से देखेंगे, यस्टरडे आई गो, गो गलत है। यस्टरडे जब हमें पास्ट हो तो हम पास्ट इस्तेमाल करते हैं। Yesterday I went, yesterday I went to meet my uncle. अगर आप बोलोगे अगर यहाँ पे वेंट आया तो मीट कहाँ, एक तो दो पास्ट एक ही सेंटेंस में नहीं लगेंगे। यस्टरडे I या तो लगेगा yesterday I went my uncle या yesterday I went to meet my uncle. Yesterday I went to met my uncle नहीं आएगा, वेंट और मेट एक साथ नहीं लगेंगे। हुआ एक रूल और, यह हमेशा याद रखना, टू के बाद ये फाइनाइट टू इनफाइनाइट, टू के बाद हमेशा मीट आएगा, first form of verb, to के बाद हमेशा फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब लगती है। Yesterday I went to meet my uncle. सबसे बड़ी अहम जो गलती थी, yesterday I went to my uncle, go नहीं लगेगा। He was, he who uncle, he was feel unwell. He was feel unwell. ये जो आपने यहाँ पे फर्स्ट सेंटेंस में पढ़ा यस्टरडे, ये फर्स्ट सेंटेंस है, ये सेकंड सेंटेंस है इस पैसेज का। Yesterday I went to meet my uncle, ये है present indefinite. Yesterday I went to meet my uncle, present indefinite जब होगा तो आपको लगाना है second form of verb. He was feel unwell, वो ठीक नहीं था। मगर जब आपने लगाया he was, was है हेल्पिंग वर्ब, वाज है हेल्पिंग वर्ब, he was, और ये है पास्ट कंटिन्यूअस। क्या है? Past continuous. जब वाज लगा तो पास्ट कंटिन्यूअस। ये हमेशा याद रखना चाहिए, जब पास्ट कंटिन्यूअस हो वाज लगेगा तो ये जो वर्ब है फील, इसके साथ I N G add होगा, यानी कि ये गलत है, इसको एडिट करना है। He was feeling unwell, he was feeling unwell. अगर यहाँ पे इज़ होता तो हम क्या लग, लगाते, he is feeling unwell, मगर पहले ही स्टार्ट हुआ है यस्टरडे, यानी कि ये पास्ट में है सारा। Yesterday I went to meet my uncle, he was feeling unwell. ठीक है ना बेटा? The doctor said that his blood pressure is very high. The doctor said that his blood pressure is very high. The doctor said, doctor ने कहा, ये पास्ट ही है ना। The doctor ने कहा that his BP is very high. जब हमने पास्ट में गए थे वहाँ तो इज कहाँ लग गया यहाँ पे? The doctor क्या आएगा? The doctor said that his blood pressure was very high, was very high and he shall take precautions, and he shall take precautions, यानी कि उसको पहले ही ख्याल रखना चाहिए। ही शैल, शैल हम, मैंने आपको फ्यूचर टेंस पढ़ाया होगा नाइन्थ में भी या इन लेक्चर्स में भी। शैल आता है फ्यूचर में, तो ये यस्टरडे की बात है, ये गई है, इसका मतलब ये पास्ट है। शैल का पास्ट आएगा should, and he should, he should take precautions. समझ आता है? फिर है when I reach there, when I reach there, when I reach, reach का सेकंड फॉर्म क्या है? When I reached there, he was sleep, he was sleeping, he was sleeping. The members of his family was also present. The members, members plural है. The members of his family was, the members plural है, was आता है singular के साथ। The members of his family, जब अगर हमें प्रेजेंट होगा तो is, is हुआ प्लूरल के साथ, और हुआ इज हुआ सिंगुलर के साथ, और हुआ प्लूरल के साथ। इज हुआ प्रेजेंट कंटिन्यूअस, और हुआ प्रेजेंट कंटिन्यूअस मगर जब प्लूरल होगा। इज हुआ प्रेजेंट कंटिन्यूअस जब सिंगुलर होगा। ऐसे ही is change होता है वाज में और और चेंज होता है वर में। जब और होगा तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस, वर होगा तो past continuous. The members of his family were, W E R E, were present there. I wish them and asked. I wish them आएगा नहीं, I wished them and asked about uncle's health. बेटा समझ आया? ये एडिटिंग टास्क है, मैं दूसरा भी आपको पढ़ाऊंगी दूसरे लेक्चर में, या आज ही आप चाहोगे तो आज ही पढ़ेंगे। चलो बेटा हम कुछ और सेंटेंसेस पढ़ेंगे, जैसे Mrs Bennet is a middle aged woman. Mrs Bennet is a middle aged woman. मैं बुक पे ही आपको पढ़ाऊंगी, अब ये लिखने में टाइम लेता है।
Mrs Bennet is a middle aged woman. She have three daughters. Mr. Mrs. Bennet is a middle aged woman. She have three daughters. She के साथ she singular है। जब हम शी लगाते हैं शी के साथ हैज़ आता है, हैव नहीं। देखो बेटा, when the subject of a sentence is singular, we use has. When and when the subject is plural, we use have. But when the subject is I, when the subject is I, we use also have. देखो बेटा, Mrs Bennet is a middle aged woman. She has, have नहीं आएगा, she has three daughters and is very serious about her marriage. And is very serious about, वो सीरियस है किसके मैरिज के बारे में? एक ही डॉटर के बारे में नहीं, ये थ्री डॉटर्स है तो हर नहीं आएगा यहाँ पे। And is very serious about their marriage, अपनी बेटियों की marriage, T H E I R, their marriage. She want to get them married as soon as possible. She want to get them married as soon as possible. ठीक है यहाँ तक। She does not want to lose any chance of finding a match each of them. To lose, ये देखना है लूज कौन सा आएगा। टू के बाद मैंने बोला आपको कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, क्या पता ये स्पेलिंग आप देख लेना, अगर ठीक होगा तो ठीक ही। टू के बाद first form of verb. She does not want to lose any chance of finding a match for each of them. She comes to knowing, गलत, she came to know, That a rich young man named Mr. Bingley has, have नहीं, हैव आता है प्लूरल के साथ। जब थर्ड पर्सन सिंगुलर होगा तो we use have, has. Mr. Bingley named Mr. Bingley has come in the neighbourhood. मैं फिर से ये पढ़ती हूँ। Mrs. Bennet is a middle aged woman. She has three daughters and is very serious about her marriage. She want to get them married. यहाँ पे आएगा and is very serious about their marriage. She want to get them married as soon as possible. She does not want to lose any chance of finding a match for them. She, यहाँ पे लूज देखना कौन सा आएगा। She does not, she comes, she came to know that, उसको पता चला है, she came to know that a rich young man named Mr. Bingley have, have नहीं आएगा, Mr. Bingley third person singular है, has come in their neighbourhood. That is all for today. Thank you very much. मैं आपको ये स्क्रीनशॉट भेजती हूँ ग्रुप में।